हेलो फ्रेंड्स, वैकल्पिक चिकित्सा की श्रृंखला में आपका स्वागत। कल मैंने आपको पंचकोशी ध्यान धारणा के विषय में बताया था। आज मैं उसी पंचकोश का थोड़ा विवरण करना चाहूँगी। ये हमारे पाँच कोश होते हैं। पहला अन्नमय कोश, फिर प्राणमय कोश, उसके बाद मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश। सूक्ष्म रूप में कल मैंने विवरण दिया था। ये देखिए अन्नमय कोश, ये शरीर के सूक्ष्म तत्व के रूप में इसको हम जानते हैं। इसकी साधना जीवन को जागृत, परिपुष्ट, प्रखर और परिष्कृत करने के लिए की जाती है। <clears throat> यह कोश शरीर को जीवित रखने की शक्ति देता है, उसे उत्साह देता है, ओज से भर देता है, इससे उदासी दूर होती है और उत्साह बढ़ता है। तो इसके लिए हमें अपने श्वास प्रश्वास द्वारा नाभि चक्र में ध्यान करना चाहिए। दूसरा है प्राणमय कोश। इसे जीवनी शक्ति कहें तो अतिशयोक्ति नहीं होती। मन, मनुष्य के अंदर ये जीवनी शक्ति का संचार करता है। इसे तेजस या औरा कहते हैं। इसके बाद में शरीर के बाहर एक औरा बन जाता है जो मैंने पिछले उसमें दिखाया है, उसे तेजो वलय कहते हैं। ये हमारे अंदर जो है उत्साह भरता है, साहस भरता है, पराक्रम की प्रवृत्ति हमें देता है। इससे चेहरे पर चमक आती है और आँखों में उमंग होती है। इसके लिए मूलाधार चक्र में सविता देव का ध्यान करें, निश्चित रूप से मन प्रखर <clears throat> संतुष्ट होएगा। तीसरा है मनोमय कोश। यह कोश विचार सत्ता का क्षेत्र है। इसमें मन, बुद्धि, चित्त तीनों का समागम होता है। अच्छा विचार है तो मन अच्छा बनेगा और बुद्धि भी हमारी फिर अच्छी अच्छी बातें सोचेगी, तो चित्त वृत्ति हमारी अच्छी रहेगी, मन प्रसन्न रहेगा। मन हमारा कल्पना करता है तो देखो बुद्धि विवेचन करती है उसका और विवेचन करके निर्णय पर पहुंचती है। फिर चित्त उसका अभ्यास करता है। तो जैसा हम विचार करते हैं, जैसा सोचते हैं, जैसा भी हम हम अपनी बुद्धि को पोषण देते हैं, वही हमारे चित्त में उतरता है और वही हमारा प्रखर एक ऐसा प्रबल साधन बन जाता है जिसकी वजह से हमें बार-बार जन्म मरण की अवस्था झेलनी पड़ती है, जिसे हम प्रारब्ध कहते हैं, कर्म विपाक कहते हैं। तो ये मनोमय कोश जो है संतुलन का जागरण कर लाता है। ये है हमारे पाँचों कोश। <clears throat> उसके बाद है अन्नमय, विज्ञानमय कोश। ये कोश चेतन की तरह से अतीन्द्रिय क्षमता का प्रतीक है। ये भावनात्मक संवेदना देता है। इससे हमारी भावनात्मक रूप से किसी से हम जुड़े हुए हैं, मेरा यहाँ भाव बन रहा है, दया, क्षमा, ममता जितनी भी प्रकट होती हैं वो सब इसी की वजह से। ये सूक्ष्म जगत का प्रहरी है। हमारी श्रद्धा जितनी भी परिपक्व होगी, जिस क्षेत्र में भी होगी, वहाँ से हमें निश्चित रूप से उस क्षमता से ज़्यादा अधिक प्राप्त होगा। दिव्य लोक के अनुपम वरदान हमारी ओर खींचे चले आएँगे। सपोज़ हम अपनी श्रद्धा को किसी देव शक्ति में लगाते हैं तो वो देव शक्ति हमें ऐसी ऐसी दिव्य लोक की वस्तुएँ हमारे समक्ष लाकर खड़ी कर देती है कि हमें पता ही नहीं चलता। कई बार आपने सुना है, पता नहीं है कैसे कैसे हमारे काम बन जाते हैं, बस परमात्मा की है। और एक भजन भी सुना होगा कि करते हो तुम कन्हैया, मेरा नाम हो रहा है, मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है। तो विज्ञानमय कोश ये सब काम आपके करता है। दूसरा है आनंदमय कोश, ये सबसे लास्ट है। ये कोश परिष्कृत होता है। चारों कोशों का, अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय विज्ञानमय कोश, चारों कोशों की जो प्रक्रिया होती है, अन्न से प्राण बना, जैसा खाया अन्न वैसे हमें प्राणों की संवेदना, संवेग और प्राणों से हमारी मन की धारणा, मन से हमारी भावना, और भावना जब हमारी अन्न अच्छा, हमारे प्राणों का संचरण अच्छा, हमारी मन की कल्पना विकल्पना अच्छी, और हमारी फिर सोच समझ सूझबूझ अच्छी, हमारा सबके प्रति <clears throat> आदर भाव, प्रेम, दया, करुणा, ममता, ये सब अच्छी, तो फिर हमारे जीवन में आनंद आता है। और ये है आनंदमय कोश। ये <clears throat> आनंद भरी मस्ती हमारे मन हृदय पर छाई रहती है और व्यक्ति कर्तव्य परायण होकर प्रखर बुद्धि के साथ वैरागियों की तरह से व्यवहार, फिर उसको हार जीत मान अपमान किसी की अपेक्षा नहीं रहती, उसके चेहरे पर एक अजीब चमक होती है, उसको आत्मिक शांति होती है, स्थूल शरीर तृप्त होता है, सूक्ष्म शरीर तृप्त होता है और मन प्रसन्न रहता है। परम शांति शांति शांति, चारों शांति ही फैली रहती है। मन झूमता है, गाता है, मुझे मेरी मस्ती कहाँ लेके आई। सो आज की श्रृंखला में इतना ही। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मुस्कुराते रहें। मुझे लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें।